साथियों, एक प्रश्न घड़ी से संबंधित भी पूछा जा रहा है कि एक टाइम दे देते हैं कि जैसे साढ़े बारह बजे हैं तो मेरे क्वेश्चन मतलब मेरे पेपर में यही पूछा गया था कि साढ़े बारह बजे हैं तो इसे क्या बोलेंगे, या फिर ये पूछ लेते हैं कि दो बजे हैं तो इसे क्या बोलेंगे, या फिर सवा दो बजे हैं तो इसे क्या बोलेंगे। तो यहाँ क्रमशः ये आप देख लें, और जो एक घड़ी है ये बिल्कुल सेम की सेम कक्षा दसवीं की पुस्तक में दी हुई है, तो आप वहाँ से भी इसे देख सकते हैं और बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आएगा आपको। देखिए यहाँ एक बार अपन देख लेते हैं, आप वहाँ भी एक बार देखने की कोशिश करें, और मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसे डाल दूँगा जिससे आप वहाँ से भी ये पेज डाउनलोड कर लें। चलें देख लेते हैं। सबसे पहले एक बजा हुआ है यहाँ, तो एक बजे को क्या बोलेंगे? एक वादनम। एक वादनम एक बजा हुआ है। आगे घड़ी घूमी कितने बजे? दो बजे, तो क्या बोलेंगे? द्विवादनम, दो बजे को। इसी प्रकार से आगे और सुई घूमी कितने बजे? त्रिवादनम, तीन बजने को क्या बोलेंगे? त्रिवादनम। आगे चतुर्वादनम, चार बजने को। फिर पंचवादनम, फिर क्या बोलेंगे? षड्वादनम। इस प्रकार से ऐसे ही आगे देखते जाना है। और एक चीज़ और ध्यान रखना है, बिल्कुल सही शब्द याद रखना है क्योंकि शब्दों पर ध्यान दिया जाता है वहाँ। एक है ये सप्तवादनम, फिर क्या है आठ बज चुके हैं तो अष्टवादनम, फिर नववादनम, नौ बजे है ना तो नववादनम। अब दस बज गए तो क्या बोलेंगे? दसवादनम। और आप यदि संस्कृत के विद्यार्थी नहीं रहे हैं तो आप थोड़ा सा रटने की कोशिश करें, याद करने की कोशिश करें। ग्यारह बजेंगे तो एकादश वादनम और बारह बजेंगे तो द्वादश वादनम, आपको ऐसा बोलना पड़ेगा। अब देखें, ये तो था अपना केवल करेक्ट टाइम होने का कि एक दो तीन चार पाँच बजे थे। अब है यदि सवा बजा हो तो सवा के लिए क्या शब्द आएगा? सपाद। इस प्रकार से सपाद शब्द आगे जोड़ना है अपन को। तो देखें यहाँ सवा एक बजा है तो क्या बोलेंगे? सवा एक को सपाद एक वादनम। यही आगे है सवा दो बजे हैं तो सपाद द्विवादनम। आगे सपाद त्रिवादनम, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा आपके। आगे क्या है फिर सपाद चतुर्वादनम। देखें चार बजे है ना, सवा चार, तो सवा चार को क्या बोलेंगे? सपाद शब्द जोड़ना है आपको। इसी प्रकार से सपाद पंचवादनम, फिर सपाद षड्वादनम, सपाद सप्तवादनम, वही रहेगा। अष्ट, देखें अष्टवादनम भी है, फिर शपाद नववादनम और शपाद दशवादनम। देखें बिल्कुल सेम चल रहा है यहाँ, एकादशवादनम, शपाद द्वादशवादनम, ये कंप्लीट हो जाएगा आपका। तो यहाँ था सवा बजने वाला, अब आएगा कांटा कहाँ? यहाँ, तो अब बजेंगे साढ़े।
अब देखें जैसे साढ़े छः बजे हैं या फिर साढ़े एक बजे हैं, डेढ़ बजा है, तो डेढ़ बजे को क्या बोलेंगे अपन? सार्ध। सार्ध शब्द आएगा यहाँ पर, मतलब आधा। सार्ध स अर्ध, वह आधा। देखें आधा रहेगा यहाँ तो सार्ध एक वादनम। ये सार्ध शब्द जो है ये आगे लगाना है जब आधा रहे, तो ये है क्या? सार्ध द्विवादनम। ये क्या रहेगा? सार्ध त्रिवादनम। ये सार्ध चतुर्वादनम। आगे क्या है? सार्ध पंचवादनम। अगली घड़ी में भी साढ़े छः बजे हैं तो सार्ध षड्वादनम, सार्ध सप्तवादनम, सार्ध अष्टवादनम, बिल्कुल सेम वही चल रहा है। यहाँ नववादनम, सार्ध दशवादनम, सार्ध एकादशवादनम, सार्ध द्वादशवादनम, बिल्कुल सेम वही है। अब यहाँ था क्या, अभी तक तो साढ़े बज रहे थे, अब पौन पे आ जाएगा। बोलते हैं ना कि पौने एक, पौने दो, या दो बजने में पंद्रह मिनट कम है पौने। <clears throat> तो इसको कैसे बोलेंगे? जैसे टाइम वहाँ दिया है पेपर में कि एक बज के पैंतालीस मिनट को संस्कृत में क्या बोलेंगे, आपको क्या लिखना है? पादोन द्विवादनम। अब ये एक शब्द नहीं आएगा, ये आप ध्यान रखना। <clears throat> यहाँ ध्यान देने वाली बात क्या है, यहाँ अगले वाले शब्द से, मतलब जो अगला वाला टाइम है उससे शुरुआत होगी, क्योंकि पौने दो बोलते हैं ना, तो इसलिए अपन यहाँ लिखेंगे पादोन। पादोन, पाद ऊन, ऊन मतलब होता है कम, तो ऐसा पादोन, पादोन द्विवादनम, फिर पादोन त्रिवादनम मतलब पौने तीन, पादोन चतुर्वादनम पौने चार, आगे पादोन पंचवादनम, पादोन षट षड्वादनम, पादोन सप्तवादनम, इस प्रकार से। अब क्या बोलेंगे? पादोन अष्टवादनम, पादोन नववादनम, पादोन दशवादनम। आगे क्या है? पादोन एकादशवादनम, पादोन द्वादशवादनम, पादोन एकवादनम। देखें अभी एक वादनम तो नहीं था स्टार्टिंग में, क्योंकि यहाँ ऐसा काटा रहेगा तो एक वादनम क्या रहेगा? पादोन एक वादनम। यहाँ अपनी पूरी गिनती कंप्लीट हो गई है। और आप लोग एक चीज़ इसमें ध्यान रखें, जो पहला रहेगा केवल डायरेक्ट घड़ी चलेगी इसमें, इसके बाद जब दूसरा रहेगा, दूसरे में क्या होगा, सवा बजेंगे तो क्या करना है, सपाद। जब हाफ रहेगा, आधा रहेगा, डेढ़ बजेंगे तो क्या बोलेंगे, सार्ध।
और उसके बाद में पौन पे पहुंचेगा तो पादोन। इस प्रकार से ये बस ध्यान रखना और आपकी घड़ी कंप्लीट है, आपका एक नंबर यहाँ पर कंफर्म हो जाता है। बस शब्दों का ध्यान रखना है आपको और कुछ नहीं करना है। और आप लोग अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि जो भी मैं और इस प्रकार का वीडियो डालूँ वो सीधे आप सभी के पास पहुँच जाए।